बस्ती जिले में लगातार बोर्ड के पेपरों के आउट होने की खबर यूपी के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा बस्ती पहुँचे। यहाँ पर उन्होंने बस्ती शहर में बोर्ड परीक्षा केंद्र Shri Krishna Pandey girls inter college का औचक निरीक्षण किया। मॉनिटरिंग सिस्टम से यहाँ के कॉलेज के सीसीटीवी कैमरे से विजुअल का मिलान भी करवाया गया। उन्होंने वायरल हो रहे प्रश्न पत्रों पर लोगों से अफवाहों से दूर रहने की बात भी कहने के साथ कहा कि जो दुष्प्रचार कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी हम कड़ी कार्रवाई करेंगे। तो बस्ती में अचानक परीक्षा केंद्रों का जायजा लेने डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा पहुँचे और ये उसी दौरान की तस्वीरें हैं जहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से एग्जाम सेंटर का जायजा लेते हुए डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा।
यहाँ पर बिल्कुल एक पारदर्शी परीक्षाएँ चल रही हैं सभी जगह पर और मुझको लगता है कि बहुत दिनों के बाद इस प्रकार की चाक चौबंद व्यवस्था चारों तरफ है। कुछ शरारती तत्व जिनकी इच्छा नहीं, जिन वो माफिया गिरोहों से संबंधित रहते थे, वो व्हाट्सएप पे जब परीक्षा शुरू हो जाती है तो उसके बाद वो व्हाट्सएप पे वायरल करने का और अफवाह उड़ाने का काम करते हैं, जिससे लगे कि परीक्षा में व्यवधान हो रहा है। व्यवधान डालेंगे तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी और इसको संज्ञेय अपराध में हमने नोटिस जारी किया है और कि इस प्रकार के अगर अफवाह उड़ाई गई और किसी के व्हाट्सएप पे पाया गया तो निश्चित रूप में पूरा पूरा जहाँ जहाँ भी होगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई।